नमस्कार, मैं dr shradha vasisht आपका हमारे YouTube channel sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। यदि आपने अपने बच्चों का दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों में एडमिशन करवाने के लिए दिव्यांग कैटेगरी यानी कि children with special needs category के तहत फॉर्म भरा है तो हम आपको बताना चाहेंगे कि दिव्यांग कैटेगरी का पहला ड्रॉ यानी कि ews और डीजी कैटेगरी का दूसरा ड्रॉ जिसमें केवल दिव्यांग कैटेगरी का ही ड्रॉ हुआ है, उसका नतीजा डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट पर आ चुका है। जी हाँ, दिव्यांग कैटेगरी के तहत पहला ड्रॉ 7 मार्च 2019 को निकल गया है और उसका रिजल्ट भी डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट पर आ चुका है। आज की वीडियो के माध्यम से हम आपको बताना चाहेंगे कि कैसे आप डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट पर जाकर ना केवल रिजल्ट देख सकते हैं, साथ ही किस प्रकार आप डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के द्वारा जारी की गई नई-नई अधिसूचना यानी कि नोटिफिकेशन खुद भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करें कि कैसे हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट पर जाएं और नतीजा यानी कि रिजल्ट को देखें। तो सबसे पहले हम गूगल खोलेंगे और गूगल पर DOE delhi लिखेंगे यानी कि डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन दिल्ली। उसके बाद आपके सामने इस पर प्रकार DOE की वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। edudel.nic.in पर आप क्लिक करेंगे। अब आपके सामने डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट खुलकर आ गई है। डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट पर हम दूसरे ड्रॉ का रिजल्ट देखने जा रहे हैं। पहले ड्रॉ में ews और डीजी की पूरी जानकारी थी, यानी ews और डीजी एडमिशन्स में नर्सरी, केजी और पहली कक्षा में जिन भी बच्चों ने अप्लाई किया था उनका पहला ड्रॉ हुआ था और दूसरे ड्रॉ में केवल दिव्यांग कैटेगरी के बच्चों का ही ड्रॉ हुआ है। तो रिजल्ट देखने के लिए आप वेबसाइट पर देखेंगे EWS DG admissions and EWS freeship admission लिखा होगा, हम इस पर क्लिक कर देंगे। आपके सामने यह पन्ना खुल के आ जाएगा जो कि फॉर्म भरते समय भी आया था। जब आपने फॉर्म भरा था तब भी आप इस पन्ने पर गए थे। इस पर सबसे नीचे लिखा है EWS DG result 2019-2020, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। आपके सामने अब इस प्रकार से डब्बा बन के आ जाएगा, EWS DG lottery result for session 2019-20। यहाँ पे आप पहले डब्बे में अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और दूसरे में बच्चे की जन्मतिथि डालेंगे, उसी प्रकार दिन, महीना और साल, और सबमिट कर देंगे। अगर बच्चे का रिजल्ट न, बच्चे का नाम ड्रॉ में आ गया है तो आपके सामने बच्चे का जो स्कूल बच्चे को मिला है वह लिखा आ जाएगा उसका नाम। अगर बच्चे का नाम ड्रॉ में नहीं आया है तो वह जानकारी देंगे। अगर आप कोई भी जानकारी गलत भरेंगे, अगर आपने रजिस्ट्रेशन नंबर गलत भरा है या डेट ऑफ बर्थ गलत भरा है या दोनों गलत भरे हैं तो रिकॉर्ड नॉट फाउंड लिखा आ जाएगा।
तो चलिए अब हम देखें कि आप कैसे नोटिफिकेशन यानी अधिसूचना अलग अलग प्रकार की डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। बैक करिए, आपके सामने दोबारा यह पेज आएगा, फिर बैक करिए, आपके सामने डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट खुली आ गई। सबसे ऊपर देखेंगे कोने में लिखा हुआ है पब्लिक सर्कुलर, पब्लिक सर्कुलर पर क्लिक कर दीजिए। यह सारी लिस्ट है, सूची है उन अलग-अलग अधिसूचनाओं की जो डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन ने समय-समय पर जारी करी है ews और डीजी कैटेगरी के तहत एडमिशन के बारे में जानकारी देने के लिए। तो सबसे पहली अधिसूचना आप देखेंगे regarding instructions guidelines for admission under children with disabilities category. हम इस पर क्लिक करेंगे पहली अधिसूचना पर। इस प्रकार से आपके सामने यह पन्ना खुल के आ जाएगा। इस पर लिखा है, ये जानकारी दी है चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटी यानी वह बच्चे जो किसी शारीरिक परेशानी या किसी डिसेबिलिटी से ग्रसित हैं, दिव्यांग बच्चे, उनका पहला ड्रॉ और ews और डीजी कैटेगरी के तहत दूसरा ड्रॉ सात मार्च को निकल गया है और जिन बच्चों का नाम आया है वह जो हमने प्रक्रिया बताई है उसके द्वारा अपना रिजल्ट देख सकते हैं। साथ ही वह सारे बच्चे जो जिनका नाम इस ड्रॉ में आया है उन्हें इकतीस मार्च तक स्कूल में जाकर अपना अपने कागजात देने हैं और अपना एडमिशन करवाना है। कागजात में उन्हें क्या लेके जाना होगा, एक प्रिंट आउट लेके जाना होगा वह एप्लीकेशन फॉर्म का, बच्चे की दो फोटोग्राफ लेके जाने होंगी, सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी जो बच्चे का डेट ऑफ बर्थ है यानी कि बच्चे के पैदा होने का जो प्रमाण पत्र है उसकी फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड, साथ ही घर के पते के प्रमाण पत्र की रेजिडेंशियल प्रूफ की अटेस्टेड फोटोकॉपी और अटेस्टेड फोटोकॉपी लेके जानी होगी उस डॉक्यूमेंट की जिससे बच्चे का डिसेबिलिटी का आप सिद्ध कर पाएंगे। वह डॉक्यूमेंट क्या होगा? वह होगा अस्पताल द्वारा जारी किया गया, अस्पताल यानी कि सरकारी अस्पताल द्वारा जारी किया गया डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट। आपको यह फॉर्मेलिटीज़, ये सारी जो काम है यह इकतीस मार्च तक पूरा करवाना है। कोशिश करिएगा कि आप स्कूल के जो वर्किंग डेज है, वर्किंग टाइम है उसी में जाएं, वरना वर्किंग टाइम के बाद आप जाएंगे तो स्कूल आपको आपकी बात नहीं सुनेगा। हमने इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी, वह वीडियो थी कि अब एडमिशन में नाम आ गया है तो आगे क्या करें, वह वह आप वीडियो पूरी देखिएगा। यह अधिसूचना में बारह पन्ने हैं, आपको पहला पन्ना ही नया है जिसके बारे में हमने जानकारी दी है। पिछले पन्नों की जानकारी जो 27 फरवरी को निकली अधिसूचना, उसकी जानकारी हम पहले दे चुके हैं। एक और अधिसूचना जोड़ी हुई है जो कि 11 जनवरी के है, उसकी जानकारी भी हम आपको दे चुके हैं। तो आपको पहले पन्ने के बारे में पढ़ना है और हमारी एक और वीडियो देखनी है जो कि हमने कहा था जिसमें कि अब अब ड्रॉ का रिजल्ट आ गया है, अब आगे क्या करना है, किस प्रकार स्कूल में जाकर कागजात जमा करने हैं, वह वीडियो का लिंक हम अपनी इस वीडियो के आखिरी में ज़रूर देंगे। तो इस प्रकार आप अलग-अलग अधिसूचनाओं को पढ़ सकते हैं डायरेक्टोरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट पर जाकर और रिजल्ट देख चुके देख सकते हैं। तो वह सब बच्चे जो दिव्यांग कैटेगरी के हैं और जिनका पहली लिस्ट में नाम आया है दिव्यांग कैटेगरी के तहत पहली लिस्ट में और ews और डीजी कैटेगरी के तहत दूसरी लिस्ट में नाम आया है, तो हम उन सभी बच्चों को बधाई देना चाहेंगे। और जिन बच्चों का नाम नहीं आया उन्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, आगे और भी लिस्ट आएंगी। साथ ही हम अपील करना चाहेंगे उन सभी लोगों से जो हमारी वीडियो देख रहे हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं दिव्यांग कैटेगरी का रिजल्ट आ चुका है। यदि आपके आसपास वह बच्चे रहते हैं जिन्होंने दिव्यांग कैटेगरी के तहत फॉर्म भरे हैं तो उन्हें इस बात की सूचना दीजिए कि वे डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट पर जाकर अपना रिजल्ट देख सकते हैं और 31 मार्च से पहले पहले उन्हें अपना दाखिला जिस स्कूल में आया, नाम आया है उसमें करवाना है। अब मुझे dr shradha vasisht को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।